Hello everyone, welcome back to my channel once again. तो यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं Codeforces recent round 878 rater for Div 3 का थर्ड प्रॉब्लम Ski Resort के बारे में। एंड ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो को देखना जब तक लॉजिक आपको समझ नहीं आ जाए। कोड पार्ट आप स्किप करना चाहो तो कर लो अपने हिसाब से। वैसे कोड हम लोग लास्ट में डिस्कस करेंगे एंड उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है, तो आप वहाँ से हेल्प ले सकते हो। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आप मानो कि आपकी गर्मी की छुट्टी हो गई एंड आपको एक वैकेशन आप प्लान कर रहे हो, ठीक है। तो आपने वैकेशन प्लान किया तो कुछ इस तरीके से प्लान किया है कि जिस भी होटल में आप जा रहे हो, जिस रिजॉर्ट में जा रहे हो, तो आपने बोला कि कम से कम मुझे के दिन तो रहना है वहाँ पे। एंड आपने उसके लिए, ठीक है, आपने उसके लिए डेटा मंगाया कि जो वहाँ पे आ, कितना टेम्परेचर हो रहा है। अब क्योंकि अब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो आप जाओगे नहीं, तो आपने एक थ्रेशोल्ड सेट किया कि क्यू डिग्री से अगर ज़्यादा है वेकेशन पीरियड में तो वो उस टाइम पे आप उस ड्यूरेशन में नहीं रहोगे, राइट। मतलब अगर आपने डिसाइड किया कि मुझे तीन दिन रहना है लेट सपोज, और क्यू की वैल्यू आपने दे दी, चलो ठीक है थर्टी एट से ज़्यादा होगा टेम्परेचर तो मैं नहीं रहूँगा। तो अगर thirty seven, thirty six, thirty six, six या थर्टी फाइव इस तरीके का अगर टेम्परेचर का विंडो चल रहा है तो आप क्या करोगे, तीन कंसेक्यूटिव डे है या चार कंसेक्यूटिव डे है वो चल रहोगे। अब चार क्यों, क्योंकि यहाँ पे बोला एटलीस्ट के डेज, तो अगर के की वैल्यू मैं थ्री बोल रहा हूँ तो आप तीन चार पाँच जितना दिन चाहो उतना greater than equal to three वाला जो है वो जब तक कि इन तक ना पहुँच जाए वो आप अपना कोशिश करोगे जितना ज़्यादा दिन आप बिता सकते हो वहाँ पे, राइट। तो उसके लिए क्या किया गया है, आप इन दिन एक इन डेज का आपका रिकॉर्ड दे दिया गया कि इन डेज में हर एक दिन इतना इतना टेम्परेचर रहा। आपने बता दिया मुझे कंसिक्यूटिवली कम से कम के डेज रहना है और मेरा थ्रेशोल्ड इतना है क्यू। तो अब आपने आपने बोला कि ठीक है यार मेरी गर्मी की छुट्टी होगी, मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, मैं अपने अपने भाई को दे दिया, ठीक है, कि चलो तू कैलकुलेट करके बता, तू बहुत पढ़ता ना, चल तेरा टेस्ट लेता हूँ मैं। तो ये कैलकुलेट करके बताओ कि कितने मतलब वेज होंगे, नंबर ऑफ वेज जिससे मैं वेकेशन जो है अपने अपने इस तरीके का कंस्टेंट के साथ उसको कंप्लीट कर सकूंगा, राइट। तो अब समझो लॉजिक क्या होगा यहाँ पे। ये ये तो क्वेश्चन था, क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा अलग नहीं था, ठीक है, नॉर्मल आपकी लैंग्वेज थी, उसमें कुछ खतरनाक नहीं था, तो हम लोग क्वेश्चन पे नहीं बढ़ते हैं। अब है कि आपके पास एन डेज का रिकॉर्ड है जो कि टेम्परेचर के रूप में दिया हुआ है, आपका एन डेज का टेम्परेचर दिया हुआ है, राइट। अब आपको के डेज रहना है एटलीस्ट, और अब कब किसी किसी पार्टिकुलर डे में, काफ़ी जो पार्टिकुलर डे होगा वहाँ पे आप जाओ नहीं रहोगे, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे देखो अगर मैं बात करूं कि ये के डे का विंडो था और ये आपके लिए सूटेबल है, राइट। अब के प्लस वन लेंथ का ये जो विंडो है ये नहीं हो पाएगा, ये ये मान लो डिस्टर्ब कर रहा है इस वाले में, और ये क्यू प्लस वन है, ठीक है। तो बेसिकली क्या होगा, ये, ये जो है इसकी वैल्यू इधर के मैक्सिमम से ज्यादा होगी। अगर हम बात बोले तो इस पूरे विंडो की जो मैक्सिमम होगी, मैक्सिमम टेम्परेचर, वो आपका ग्रेटर देन क्यू होगा, तभी आप नहीं रहोगे, ठीक है। उस विंडो को आप चूज नहीं करोगे, उस सवेरे को आप चूज नहीं करोगे। तो पॉइंट ये है, ठीक है, पॉइंट ये है, सबसे पहला जो पॉइंट समझने का है, आप पार्टिकुलर यहाँ से स्टार्ट करोगे, ठीक है, आई इक्वल टू जीरो। आपने देखा कि कंसेक्यूटिव कितने दिन ऐसे हैं जहां पे, जहां ये एक, एक विंडो मैंने निकाला, फाइनल विंडो, ठीक है, फाइनल विंडो, इतने दिन है जहां आपकी टेम्परेचर जो है उसका टेम्परेचर का जो मैक्सिमम है, इस, इस पूरे विंडो का जो मैक्सिमम टेम्परेचर है वो less than equal to Q है। मतलब इस विंडो में अगर मैं अपना रहने का, अगर मैं के वाला लेंथ अभी भूल जाता हूँ, सिर्फ टेम्परे-, टेम्परेचर वाले को अगर मैं साथ में रख रहा हूँ, तो हमारा ऐसा होगा कि इस विंडो में मैं रह सकता हूँ क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर जो मेरे लिमिट में है, ठीक है। उसी तरीके से हमने क्या किया, ऐसे हो सकता है यहाँ पे कुछ ऐसे नंबर होंगे जिनका मैक्सिमम जो होगा वो बड़ा होगा, मीन्स मैक्सिमम वो बड़ा होगा बेसिकली, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एक पूरा का पूरा विंडो ऐसा बना लिया, राइट। तब हमें पता चल गया कि ये, ये जो है लेंथ वाले हैं, ठीक है, इतने लेंथ पीरियड है जहां पे हम क्या करेंगे, हम रह सकते हैं क्योंकि वहां पे टेम्परेचर हमारे कंपेटेबल है, राइट। अब हमारा है कि ये क्या ये के लेंथ से ज्यादा है या नहीं। तो देखो, लेट सपोज इसकी लेंथ एक्स होगी, कोई किसी एक विंडो की रैंडम वैल्यू एक्स लेते हैं, हम लोग मैथ समझते हैं, ठीक है। अब हमको उसमें के लेंथ की विंडो बनानी है, के प्लस वन लेंथ की विंडो बनानी है, के प्लस टू लेंथ की विंडो बनानी है, इस तरीके से टिल एक्स लेंथ तक की विंडो बनानी है। हम मानते हैं कि x greater than equal to K है, अगर नहीं होगा तो हम उसको इस यहाँ पे छोड़ देंगे क्योंकि वहां पे पॉइंट नहीं बनता, राइट। अब पॉइंट ये है कि इसमें के और के टू जितने भी लेंथ तक की विंडो बनेगी वो कितने विंडो बनेगी, पॉइंट यही, यही चीज जो है आपको परेशान करे, क्योंकि ये चीज बहुत हार्ड नहीं है, ये आप बहुत आसानी से टू पॉइंटर से दूसरे तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हो, राइट। तो अब समझो एक्स लेंथ का ये ऐसे एक्स लेंथ का पूरा आपका पीरियड बनाइए, ये एक्स है, इसमें आपको पहले ढूंढना है ऐसे के वाले का, फिर के प्लस वन वाले का। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इस के को कॉमन कर रहा हूँ, ठीक। तो अब क्या होगा, यहाँ पे आप देखोगे तो जीरो, मतलब ऐसे आपका कॉमन नहीं होता, मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, जीरो वन टू थ्री ऐसे बनेगा। तो मैं क्या कहना क्या चाह रहा हूँ, इस के को कॉमन ले, देखो ये, ये एक्सप्रेशन ऐसे मैथमेटिकल वे में सही नहीं है, इस पे मत जाना, मैं आपको समझाने के लिए समझा रहा हूँ कि ये के को हमने यहाँ से क्या किया, हटाना चाहा अगर, तो क्या होगा, के को अगर हम हटा देंगे तो फर्स्ट में कोई और विंडो की, मीन्स फर्स्ट वाले के लिए कोई और सेल की जरूरत नहीं है किसी और डे में, उसके के प्लस वन के लिए एक एक्स्ट्रा डे की जरूरत है। तो मैंने इस के का एक पैकेट बनाया और इसको एज ए ट्रीट करने लगा कि ये वन है, ये एक सिंगल है, तो अब क्या होगा, एक सिंगल के साथ एक और देंगे तो के प्लस वन हो जाएगा, एक और देंगे तो के प्लस टू हो जाएगा, एक और देंगे तो के प्लस थ्री हो जाएगा। तब ये सीक्वेंस वन टू थ्री जैसा बन गया टिल अब जहां तक ये जाए, ठीक है। तो ये बेसिकली ये x minus k plus one होगा। तो अब मैंने क्या किया बताओ, मैंने क्या किया, इस x length में जितना भी था उसमें x length में k को घटा दिया। ये कैसे लिखा हूं मैं वो बता रहा हूँ। X में k को घटा दिया, तीन को मैंने उठाया बाहर ले आया तो k घट गया, और उसको समेट समेट के एक पैकेट बना दिया, एक बंडल बना दिया मैंने, और उस बंडल को मैंने वहां पर ऐड कर दिया, तो एक बंडल आया। तो ये एज एक सेल ट्रीट करेगा। अब ये जिसके साथ भी जाएगा, जिसके जिसके साथ, वो सब एक बनता जाएगा आपका वेज। तो x minus k plus one, अब कहोगे यहाँ पे शुरू वाला ही क्यों, बीच वाला, तो बीच में भी वही करेंगे, तीन को उठाएंगे, बंडल बनाएंगे और चिपका देंगे वहां पे। तो क्या होगा, उसको एज एक सेल हम ट्रीट करने लग गए अब, ठीक है। अब ये आसान हो रहा होगा। अब उस तरीके से ना देखो, k k plus one k plus two का हम कैसे बनाएंगे, तो इसको ऐसे समझो, k का एक बंडल बना दिया। ये हम लोग करते थे जब हम लोग जेई का तैयारी करते थे, उसमें परमुटेशन कॉम्बिनेशन में ये वाला सवाल था। अगर आप क्वेश्चन में देखोगे तो कॉम्बिनेट्रिक्स कॉम्बिनेशन वाला आपको टैग लगा हुआ, तो आपको ये जो तरीका है, ये एक, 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 एक जो लॉजिक है, ये आपको ध्यान में रखना है इस तरीके से। नंबर ऑफ वेज अगर इस तरीके से आपको फाइंड आउट करना है जहां पे ये चेंज कर रहा है, तो हम उसको एक बंडल बना देंगे और उसके, उसको as a single cell treat करेंगे, ठीक है। तो ये आपका काम आ जाएगा। तो total x minus k plus one हो गया। अब ये देखो सीक्वेंस क्या है, one two three four, let suppose dot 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 x minus k plus one, और इसका सम मुझे चाहिए, इसका सम चाहिए, तो सम क्या होता है, n into n plus one by two का फॉर्मूला है। तो simple x minus k plus one into n हो गया, ये n into n plus one, तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, अब बाई टू, सिंपल। तो ये आपका फॉर्मूला बन के आ गया। इसमें क्या होगा, टोटल नंबर ऑफ वेज। अब लोग ये कैसे हो रहा है, मुझे एक बार और समझा दो, तो एक बार और देख लेते हैं। के का बंडल बनाया, एक कर दिया, अब ये सिंगल सेल बन गया, ठीक है, एक सेल समझ लो। अब ये जैसे भी हमें जरूरत होगा, जब के की जरूरत होगा तो हम सिंगल की बात करेंगे, तो इस तरीके से के प्लस वन होगा तो एक एक्स्ट्रा सेल देंगे उसको, के प्लस वन बन जाएगा। तो हम दो का जब पैकेट ले रहे होंगे तो वो के प्लस वन बन जाएगा, थ्री का पैकेट लेंगे तो के प्लस टू का बन जाएगा। तो इस तरीके से हम जो है वो पूरा का पूरा आपका आ, तरीका निकल जाएगा। और जब हम सम ले लेंगे तो टोटल नंबर ऑफ वेज हमारा सारा ऐड होकर आ जाएगा। तो इस फॉर्मूला से बेसिकली हम लोग यही फाइंड आउट कर रहे हैं। ओके, तो इन इस चीज को खाली समझना था। ऊपर I think ये वाला आप बहुत आसानी से कर लोगे। तो हम लोग अब चलते हैं कोड में, आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से मैंने क्या इंप्लीमेंट इसको। एक चीज बता दूं मैं, यहाँ पे लॉन्ग लॉन्ग आप लेना डेटा टाइप को जो भी आप यूज कर रहे हो सम वाले में या टिम वाले में कैलकुलेट करने के लिए, क्योंकि अदरवाइज आपको वो एरर देगा, छह नंबर टेस्ट केस पे आपका फेल हो जाएगा।
ओके, तो चलो यहाँ पे एन के क्यू और आपका वेक्टर पूरा इनपुट ले लेने के बाद मैंने काउंट रखा है, ठीक है। काउंट मीन्स लेंथ निकालना है बेसिकली, ये कितने लेंथ का ये विंडो बन रहा है, राइट, जो कि एक से हमारे यहाँ पे मैंने बात किया था, तो ये काउंट में रखा हमने। मैक्सो हमारा मैक्सिमम की बात हो रही है, आप चाहो मैक्सिमम को हटा दो, ठीक है, आप सिंपल क्यू से कंपेयर कर लो। आंसर हमने रखा जो फाइनल हमारा आंसर होने वाला। तो अब एज सुन एज के हम इस नंबर को, पर्टिकुलर नंबर को पिक कर रहे हैं, ठीक है, तो ये अगर क्यू के लेंथ, क्यू या क्यू से कम है तो वो हमारा जो होगा एक पार्ट बन जाएगा। तो हमने सिंपल एक विंडो लेते चले गए कि जब तक हमारा एलिमेंट ऐड हो रहा है उस विंडो में हमने काउंट इंक्रीज किया। एज सुन एज हमारा विंडो एंड करता है तो हम बस ये चेक करेंगे कि हमारा उस विंडो का लेंथ के या कैसे ज़्यादा है कि नहीं। अगर है तो हमने एक टेम्प वन में ये जो एन था उसको हमने एक स्टोर कर लिया अलग जगह, और n into n plus one by two अपना टेम्प टू में कैलकुलेट हो गया और उसको सिंपल ऐड कर दिया आंसर में, राइट। और इस तरीके से हमने जो है वो चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया। हो सकता है कि आपके सारे वैल्यू चेक करने के बाद, ठीक है, सारी वैल्यू सिर्फ यहाँ पे आए, सब छोटे छोटे क्यू से सारे छोटे हैं, तो कैलकुलेट नहीं होगा। तो एट लास्ट आपको देखना है कि क्या कोई अभी भी विंडो बच गया है, ठीक है, उसका कैलकुलेशन ऐड नहीं कर पाए हम, तो उसको आपको यहाँ पे ऐड करना। बेसिकली वो ऐसा होगा जो लास्ट एलिमेंट इस लूप में चलेगा आपका, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सारे कैलकुलेट कर लिए। ये इम्प्लीमेंटेशन अलग-अलग ढंग से आप अलग-अलग तरीके से कर सकते हो, और मैंने देखा कुछ लोगों का और छोटा किया हुआ है, ठीक है, और सिंपल वे में किया हुआ है, बट हाँ जो मैं अपना अप्रोच यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ तो मुझे ऐसा ही लगा इम्प्लीमेंट करने के लिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till now, bye bye.